Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे इंस्टेंट रसमलाई की रेसिपी। आज हम बनाएंगे rasgulla rasmalai. तो चलिए शुरू करते हैं। Rasgulla rasmalai बनाने के लिए हमें सिर्फ rabdi की प्रिपरेशन करनी है। तो rabdi बनाने के लिए हमने एक हेवी बॉटम पैन में एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है और यहाँ पर हम रेडीमेड रसगुल्ले इस्तेमाल करने वाले हैं और दूध में हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे। तो यहाँ पर इसमें एक उबाल आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे तब तक पकाएंगे जब तक दूध का एक चौथाई हिस्सा यानी कि पाव हिस्सा रिड्यूस ना हो जाए। और बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि दूध नीचे बर्तन के तले में ना लगे। तो बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है और इसकी दीवारों पर जो मलाई लगी है उसे हम तोड़कर सेंटर में ऐड करते रहेंगे। तो लो फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट तक पकाने के बाद आप देखेंगे कि दूध का एक चौथाई हिस्सा रिड्यूस हो चुका है। और इस स्टेज पर हम इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। वैसे तो इस rabdi में कस्टर्ड पाउडर ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इसे ऐड करने से हमें दूध को ज़्यादा रिड्यूस नहीं करना पड़ेगा, इसलिए हमने यहाँ पर हाफ टेबल स्पून जितने कस्टर्ड पाउडर को तीन से चार टेबल स्पून दूध में ऐड करके इसका घोल पहले से बनाकर रखा हुआ है। घोल हमने पहले से बनाया है, इसलिए ऐड करते वक्त हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो इस तरह से जब आप इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे तो हमें दूध को ज़्यादा रिड्यूस नहीं करना पड़ेगा। तो कस्टर्ड पाउडर ऐड करने के बाद हमने इसे दो मिनट तक चलाते हुए पकाया और अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। क्योंकि हमने जो रसगुल्ले लिए हैं वो ऑलरेडी मीठे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर चीनी की क्वांटिटी कम रखी है। तो चार टेबलस्पून चीनी ऐड करने के बाद हमने इसमें एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर ऐड करके अच्छे से मिला लिया। चीनी के मेल्ट होने तक हमने इसे एक से दो मिनट के लिए और पका लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने rabdi की कंसिस्टेंसी को कुछ ऐसा रखा है। हम इसे ज़्यादा गाढ़ी नहीं करेंगे क्योंकि ठंडी होने के बाद ये थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। और इस स्टेज पर हम इसमें रसगुल्ले ऐड कर देंगे। वैसे तो आज हम सिर्फ rabdi बनाने वाले थे, लेकिन घर में थोड़े से रसगुल्ले बचे हुए थे, तो हमने सोचा कि क्यों ना इन बचे हुए रसगुल्लों का इस्तेमाल करके हम rasgulla rasmalai बनाएं। इसलिए हमने यहाँ पर सिर्फ छः रसगुल्ले ऐड किए हैं। वैसे तो इतनी rabdi दस से बारह रसगुल्ले की रसमलाई बनाने के लिए काफ़ी है। और इसी के साथ इस rabdi को बढ़िया सा कलर और टेक्सचर देने के लिए हम इसमें थोड़े से केसर के धागे ऐड कर देंगे। तो दो चुटकी केसर ऐड करके हमने इसे अच्छे से मिला लिया है और इसे लो फ्लेम पर थोड़ा और पकाएंगे।
तो हमने इसमें रसगुल्ले ऐड करने के बाद इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लिया है। इसी के साथ हमारी rasgulla Rasmalai बनकर बिल्कुल तैयार है। हम इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे, फिर इसे सर्व करेंगे। ये देखिए कितनी डिलीशियस rasgulla Rasmalai बनकर तैयार हुई है। बचे हुए रसगुल्ले का इस्तेमाल करके जब आप इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करेंगे तो बहुत ही बढ़िया रसमलाई बनकर तैयार होगी। और रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में आप हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और इसे सर्व करने के बाद हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर थोड़ी सी बादाम ऐड की है। इसी के साथ गार्निशिंग के लिए हमने इसमें थोड़े से केसर के धागे ऐड कर दिए। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।